Hello everyone, this is doctor S K Singh और आज पर्टिकुलर इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्या MBBS के बाद पीजी करना बहुत ज़रूरी है क्या, पोस्ट ग्रेजुएशन करना ज़रूरी है क्या, MD और MS करना ज़रूरी है क्या। तो मैं हाथ जोड़ के सबसे पहले माफ़ी मांग मांगूँगा कि अगर इस वीडियो को देख के किसी को दिल दुखे, क्योंकि सच्चाई हमेशा चुभती है और सच्चाई जानना बहुत ज़रूरी भी है। आ, क्योंकि देखिए हमेशा ये जर मतलब कि अब मैं आपको सिनेरियो एक बताता हूँ। सिनेरियो में क्या होता है कि जब आप MBBS करेंगे तो फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर से ही वहाँ से एक क्रेज़ डेवलप हो जाता है कि मुझे पीजी करना है। और फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर के बाद आपको एहसास भी हो जाता है, क्योंकि आप हॉस्पिटल में जाके थोड़ा प्रैक्टिस करते हैं तो थोड़ा एहसास भी हो जाता है कि कौन सा ब्रांच बहुत ही अच्छा है। मेडिसिन है, गायनी है, पीडियाट्रिक्स है, ईएनटी है, सर्जरी है, ऑप्था है, कौन सा बढ़िया लगता है। तो खुद क्योंकि आप हॉस्पिटल जा रहे हैं, वहाँ के ब्रांच के डॉक्टर से मिल रहे हैं, वहाँ के पेशेंट को देख रहे हैं, तो थोड़ा बहुत क्रेज़ डेवलप हो जाता है। और ये क्रेज़ जो है धीरे धीरे जब हम फाइनल ईयर में जाते हैं या इंटर्नशिप में जाते हैं, वो क्रेज़ बहुत ही चरम सीमा पे रहता है। यानी इंटर्नशिप में मतलब कि मुझे लगता है कि भारतवर्ष में जितने भी मेडिकल कॉलेज हैं, इंटर्नशिप में ही स्टूडेंट जो है अपना पीजी की प्रिपरेशन शुरू कर देता है। और मैक्सिमम सिनारियो में, यानी आप MBBS अगर आप कर लेते हैं तो मैक्सिमम सिनारियो में 80 से 90 प्रतिशत जितने भी स्टूडेंट हैं वो पीजी ही करते हैं, यानी MD और MS करते हैं। 10 से 20 प्रतिशत लोग नहीं कर पाते हैं, उसमें से मैं हूँ। नहीं कर पाता हूँ इसका मतलब नहीं है नहीं करते हैं, क्योंकि अदर ऑप्शंस तलाश करते हैं। अब समझना चाहिए कि अस्सी से नब्बे प्रतिशत जो स्टूडेंट है जो MBBS करते हैं वह वो मैक्सिमम लोग पीजी करते हैं। ऐसा क्यों? इसके बहुत सारे कारण हैं। पहला कारण कि जब आप आपका ड्रीम ब्रांच मिल जाता है, जैसे आपका ड्रीम ब्रांच गायनी है या ड्रीम ब्रांच डर्मेटोलॉजी है, तो एक तो आपकी मन की बात हो गई। दूसरा चीज़ क्या है कि जब आप गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज से अपना MD और MS करेंगे, मैं दिल्ली जैसे शहर की बात बता रहा हूँ, तो आपको ऑन एन एवरेज 80 से एक लाख दस हज़ार तक आपको सैलरी मिलेगी। अब सोचिए कि आपको सर्टिफिकेट भी देंगे, आपको डिग्री भी देंगे और साथ में पैसा भी देंगे। तो ये सोने पर सुहागा जैसा हो जाता है कि आप तीन साल का कोर्स करेंगे, क्योंकि MBBS के बाद तीन साल का होता है MD और MS. तीन साल में आप क्या करेंगे कि जैसे मान लीजिए आप गायनी कर रहे हैं तो हर महीने सरकार आपको एक लाख के आसपास पैसा देगी और ऐसा पूरा तीन साल तक चलेगा, यानी तीन साल तक आप एक लाख मतलब कि अस्सी से एक लाख दस हज़ार कमा सकते हैं। और तीन साल बाद जब आपका एग्ज़ाम होगा, हालांकि एक एक साल भी होता है, तीन साल बाद जब फाइनल एग्ज़ाम होगा और आप एग्ज़ाम में पास हो जाते हैं तो आपको सर्टिफिकेट भी मिल जाएगा कि आप MD और MS हैं। तो इसलिए सबसे ज़्यादा लोग करते हैं। दूसरा कारण ये होता है सबसे ज़्यादा करने का कि MD और MS के बाद आप क्लिनिक सेटअप कर सकते हैं, क्योंकि आपके पास इतनी जानकारी हो जाती है कि आ, आप खुद से अपना एक हॉस्पिटल और क्लिनिक बहुत ही बेहतर तरीके से चला सकते हैं। MD MS करने के बाद आप गवर्नमेंट जॉब कर सकते हैं। MD MS के बाद गवर्नमेंट हॉस्पिटल में शार्शिप कर सकते हैं, जो कि तीन साल का ड्यूरेशन होता है। MD MS करने के बाद आप प्राइवेट किसी बड़े कॉरपोरेट हॉस्पिटल में काम कर सकते हैं, जिसमें भी सैलरी ठीक ठाक होती है, एक डेढ़ लाख दो लाख के आसपास होती है। तो मतलब कहीं ना कहीं MD और MS करने के बाद आपकी लाइफ बहुत सिक्योर हो जाती है और आप जो है ऑन एन एवरेज बहुत ही अच्छा अर्न करना शुरू कर देते हैं। अर्निंग प्रोस्पेक्टिव से बात करें तो, नॉलेज प्रोस्पेक्टिव से बात करें तो आपका नॉलेज भी बहुत अच्छा रहता है। इसलिए मैक्सिमम लोग मैक्सिमम लोग 80 से 90 प्रतिशत लोग MD और MS ऑप्ट करते हैं। अब देखिए जो 10 से 20 प्रतिशत लोग हैं जो MD और MS नहीं ऑप्ट करते हैं, उनके पास क्या विकल्प है, तो मैंने पिछले वाले वीडियो में बताया भी है। अब देखिए क्या होता है कि बहुत अच्छी बात है MD MS करना चाहिए, बट हमारी जनता जो है, भारत की जनता जो है, आपके सर्टिफिकेट के देख के नहीं आती है, आपकी डिग्री को देख के आपके पास नहीं आती है, आपके पास आती है कि आपके पास कितना क्लिनिकल स्किल है, कितना आपको आता है, उसको देख के आती है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि भारत की जनता उसी डॉक्टर के पास जाती है जिस डॉक्टर से उसको आराम मिले, बीमारी से निजात मिले और वो खुश रहे। आप अब आप अपने से आप पूछिए कि क्या आप किसी डॉक्टर के पास जाते हैं तो सबसे पहले उसे डिग्री देखते हैं? उनकी तादाद बहुत कम होती है। बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं होता है कि MD MS DM क्या होता है, सुपर स्पेशलिस्ट क्या होता है। हम वही डॉक्टर के पास जाते हैं जो कि पड़ोसी ने बताया है या किसी रिश्तेदार ने बताया है, और वहाँ पे जाके हम ठीक हो जाते हैं तो हम भी बताते हैं कि उस डॉक्टर के पास जाओ, और इसकी तादाद बहुत ज़्यादा है। तो ये ज़रूरी नहीं है कि आप एम MD और MS करने के बाद ही डॉक्टर बनेंगे, या MD और MS करने के बाद ही इतना क्लिनिकल स्किल आएगा, या MD और MS करने के बाद ही इतना अर्न करेंगे, ये ज़रूरी नहीं है। इसके बहुत सारे एग्जाम्पल हैं जो MBBS करके आप भारतवर्ष में देखिए कि यहाँ पे MBBS भी नहीं लोग होते हैं, BAMS होते हैं, जिनके पास मतलब कि ऑथराइज नहीं होता है कि आप एलोपैथिक दवाई लिख दो, और उनकी कमाई एक MBBS और MD से कहीं ज़्यादा होती है। ये थोड़ी सच्चाई है, चुभेगी बट ये सच्चाई है, सुनना चाहिए, समझना चाहिए, क्योंकि भारत का जो मेडिकल क्षेत्र है बहुत डाइवर्स है। यहाँ पे आप मतलब कि जो भी चीज़ है कि मतलब जो ऑथराइज नहीं है वो बहुत ज़्यादा कमा लेता है, और वहाँ पे MD और MS बैठ के चुपचाप देखते हैं कि पेशेंट आए। तो ये जनता को समझना सबसे पहले ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारे एक कॉलेज का मैं आपको किस्सा सुनाता हूँ, मौलाना आज़ाद का। मौलाना आज़ाद में ऑर्थोपेडिक डिपार्टमेंट बहुत ही ज़बरदस्त है, हड्डी का डिपार्टमेंट। उसमें डॉक्टर ढल हैं, एचओडी। जब सर्च करेंगे ना गूगल पे आपको मिलेगा डॉक्टर ढल। वो कहते हैं कि अगर आप MBBS बहुत ही अच्छे तरीके से कर लेते हो तो बेटा आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। पुराने टाइम में आज से 50 साल पहले, 20 साल पहले एक MBBS के पास वो सारी जानकारी होती है जो हर चीज़ कर सकता है। अब मान लो कि सर्जरी कराना है तो सर्जरी एक पूरा सेटअप की ज़रूरत होती है। ऐसे नहीं कि आप सिंगल हैंडेड सर्जरी कर दोगे। सर्जरी करने के लिए सर्जन चाहिए, एक दो और सर्जन चाहिए, एनेस्थीसिया का डॉक्टर चाहिए, ओटी स्टाफ चाहिए, मशीन चाहिए, बहुत सेटअप की ज़रूरत होती है। इसलिए या तो वो कॉर्पोरेट हॉस्पिटल में जाते हैं या गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाते हैं, बड़े हॉस्पिटल में जाते हैं, क्लिनिक में पॉसिबल नहीं है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि अगर आपको MBBS बहुत ही अच्छे तरीके से आता है तो आप राजा हैं, आप बहुत ही अच्छे तरीके से पेशेंट को ठीक कर सकते हैं और आप भी MD और MS से कम नहीं हैं। मेरा तो मानना ये है और सर का भी मानना यही था। आप सर्च कीजिएगा आपको पता भी चलेगा। अगर आपने MBBS और MBBS बहुत ही अच्छे तरीके से कर लिया तो ज़रूरत नहीं है MD और MS करने का। आप खुद से हॉस्पिटल क्रिएट कर सकते हैं, खुद से क्लिनिक क्रिएट कर सकते हैं, खुद बेहतर कर सकते हैं। आज भी आप पेरिफेरी पे जाके देखेंगे, Bihar, UP, Rajasthan, rural area, even urban भी एरिया में MBBS डॉक्टर एक ठीक ठाक कमा लेता है जो MD MS कमाता है। तो कमाने के बाद बारे में तो डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते हैं। हाँ, नॉलेज के बारे में है कि MD MS के पास नॉलेज ज़्यादा होता है क्योंकि उसने तीन साल एक्स्ट्रा पढ़ा है, ठीक है। तो ये मतलब कि कंपलसरी नहीं है। जैसे हम टेंथ का एग्ज़ाम देते हैं तो इंग्लिश कंपलसरी होता है, इंग्लिश नहीं पढ़ोगे तो तुम्हारा रिजल्ट नहीं आएगा। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि MBBS के बाद एक कंपलसरी है कि आप MD और MS करें। MBBS के बाद लोग सिविल सर्विसेज में चले जाते हैं, MBBS के बाद कोई गवर्नमेंट जॉब ढूंढ लेते हैं। ये डिपेंड करता है कि आप अपने लाइफ को कैसे जीना चाहते हो, ये बहुत ज़रूरी है। और ये पाँच साढ़े पाँच साल का जो ड्यूरेशन है ना, आपको सिखा देता है कि आपकी लाइफ कैसी होने वाली है, कैसे जीना चाहते हो, वो ज़रूर सिखाता है। तो ये ज़रूरी नहीं है कि MD और MS करना ज़रूरी भी नहीं है, मैंडेटरी भी नहीं है। ये आप पे डिपेंड करता है कि आप अगर क्लिनिकल स्किल और ज़्यादा सीखना चाहते हैं तो MD और MS कर सकते हैं। अगले वीडियो में हम बात करेंगे, अच्छा सैलरी तो मैंने बता ही दिया आपको सैलरी कितनी होती है, क्या होता है। अगले वीडियो में बात करेंगे सुपर स्पेशलिस्ट क्या होते हैं, यानी MD और MS करने के बाद एक डीएम होता है जिसमें तीन चार चीज़ें आती हैं, जैसे न्यूरोलॉजी, कार्डियोलॉजी, गैस्ट्रोलॉजी, नेफ्रोलॉजी, ऐसे सारे चीज़। ये सुपर स्पेशलिस्ट है, ये MD MS के बाद होता है। इनकी कहानी हम आगे वाले वीडियो में करेंगे। वीडियो पसंद लगे तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि उनको तख्त के बारे में जानकारी मिले, सच्चाई से रूबरू हो सके। बहुत बहुत धन्यवाद।